क्या आपको पता है हर साल कितनी Knee replacement surgeries होती है इंडिया में? क्या आपको पता है कितने ही लोग जोड़ों के दर्द से परेशान हैं? हर फैमिली में किसी ना किसी को ये प्रॉब्लम तो होगी ही, राइट? इसकी एक वजह है कार्टिलेज में खराबी। कार्टिलेज जो कि जॉइंट्स में प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से दो बोन्स एक दूसरे के ऊपर ग्लाइड कर पाती है या कह लो मूव कर पाती है, जिससे आपकी लेग मूवमेंट होती है। ज़्यादातर ओल्ड एज पीपल में इसकी प्रॉब्लम आती है, पर आजकल मिडिल एज में भी ये प्रॉब्लम आ रही है और ज़्यादातर केसेस में कंप्लीट Knee replacement surgery की करवानी पड़ती है, राइट। हर साल इंडिया में एक लाख से ज़्यादा Knee replacement surgery की जा रही है। तो अब इससे ऑप्शन क्या है? अब इससे आपको छुटकारा मिल सकता है। कैसे? क्योंकि साइंटिस्ट ने एक Natural Cartilage की तरह ही काम करने वाला Artificial Cartilage ढूंढ निकाला है। इस Artificial Cartilage में दूसरे हाइड्रोजेल्स के साथ वाटर एब्जॉर्बिंग पॉलीमर्स का यूज हुआ है। एक पॉलीमर चाउमीन जैसे स्ट्रैंड से बना है, दूसरा कम लचीला बास्केट जैसा है, तीसरा पॉलीमर सेलुलोज फाइबर्स का बना है जो जाली जैसा है। जब पॉलीमर स्ट्रेच होता है तो तीसरा पॉलीमर सब चीजों को जोड़े रखता है और पहले दोनों पॉलीमर जो नेगेटिव चार्ज्ड है एक दूसरे को रिपेल करते हैं और वाटर के साथ जुड़े रहते हैं ताकि दोबारा ओरिजिनल शेप में आ सके। ये जो कार्टिलेज है इसके अंदर Natural Cartilage की तरह ही फ्लेक्सिबिलिटी, ड्यूरेबिलिटी और स्ट्रेंथ होती है। इस हाइड्रोजेल को यूज करके कंप्लीट Knee रिप्लेसमेंट से जो प्रॉब्लम आती है, या ये कह लो कि कंप्लीट Knee रिप्लेसमेंट की जगह पे अब इस हाइड्रोजेल को यूज किया जाएगा। साथ में अब जो है नी रिप्लेसमेंट जिसको दोबारा करवाना पड़ता था 20 साल बाद, अब वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। इस हाइड्रोजेल का टेस्ट लैब ग्रोन सेल्स में किया गया जिसके अंदर ये नॉन टॉक्सिक मिला और इसकी ड्यूरेबिलिटी भी चेक की गई, इसको रगड़ के भी चेक किया गया Natural Cartilage के जैसे, तो उसमें पाया गया कि ये एकदम सही है और Natural Cartilage की तरह ही काम कर रहा है, राइट। अब ये जो है अब ह्यूमंस के अंदर कब टेस्ट किया जाएगा ये देखने वाली बात है, पर उससे पहले इसको शिप के अंदर यूज किया जाएगा। शिप के अंदर ट्रांसप्लांट करके देखा जाएगा क्या वो वहां प्रॉपरली वर्क कर रहा है। अगर ऐसा होता है तो हमारी जो प्रॉब्लम्स है नी ट्रांसप्लांट वाली वो सॉल्व हो जाएगी, आपके जोड़ों का जो दर्द होता रहता है वो भी ठीक हो जाएगा और ये परमानेंट क्योर होगा, है ना। है ना एक बहुत बढ़िया news और ये साइंस में एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू होगा जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा अगर ऐसा होता है। तो देखते हैं आने वाले दिनों में कितने जल्दी ये टेक्नोलॉजी डेवलप होती है और आपके पास पहुंचती है। Okay, have a nice day for today and I think you will subscribe and keep watching my videos for such more informative news. Okay, thank you, have a nice day.